Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 12th की Vistas बुक से लास्ट चैप्टर, जिसका नाम है Memories of Childhood के लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। और इससे पहले हम चैप्टर की समरी को, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को पढ़ चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। हमने यहाँ पर पोएट्री के सभी चैप्टर कंप्लीट किए हैं, सेंट्रल आइडिया सभी कंप्लीट किए हैं, साथ में ग्रामर के भी सभी पोर्शन, सभी टॉपिक क्लियर कर लिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, why did Zitkala Sa feel oppressed in new establishment? तो देखिए उन्हें नई जगह पर लाया गया था। तो देखिए जितकाला सा ने अपने आप को किस तरह से उत्पीड़ित महसूस किया उस एक नई जगह पर। तो देखिए since the day the author was taken away from her mother, तो देखिए उनकी मदर से उन्हें दूर लाया गया था। तो वो कहती हैं कि जब से उनकी मदर से उन्हें दूर लाया गया था, he had suffered extremely indignities. तो देखिए उन्हें उन्हें जो है बहुत ही ज़्यादा अपमान सहा था। People had stared at her, लोग उन पर घूरते थे। They had been tossed about in the air like a wooden puppet. और देखिए एक लकड़ी की कठपुतली की तरह उन्हें हवा में उछाला भी गया। Her blanket had been removed from her shoulder. तो देखिए जब उनका जो ब्लैंकेट था वो उनके शोल्डर से, उनके कंधे से हट जाता है। She felt that she was modestly dress, और वो ये महसूस करती हैं कि उनकी जो ड्रेस है वो काफ़ी भद्दी है। She was so shocked and oppressed that she felt like sinking to the floor. मतलब वो इतना ज़्यादा आश्चर्यचकित हैं, इतना ज़्यादा उनका दमन किया जा रहा है कि उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे वो फर्श में धंस गई हैं, फर्श के नीचे दब गई हैं। Later her soft moccasin were taken away. फिर उनका जो मोकासिन था वो ले लिया जाता है, जो उनके, जो उन्होंने ड्रेस पहनी हुई थी। These were the traditional footwear of the local Indian American, और उसे जो है चेंज कर दिया जाता है उनके फुटवियर से। They were replaced by squeaking shoes, और उन्हें उस उनके जो जूते थे ना उनको बदल दिया जाता है स्क्वीकिंग शूज़ में, जो साउंड करने वाले शूज़ थे, कठोर थे, उसमें चेंज कर दिया जाता है। She saw another Indian girls in stiff shoes. तो देखिए वो दूसरी इंडियन गर्ल्स को भी स्टिफ शूज़ में देखती हैं। एंड टाइटली स्टिकिंग ड्रेस, और जो पूरी तरह से बॉडी से चिपकी हुई ड्रेस थी उसे पहने हुए देखती हैं। The small girl were wore sleeved apron and had single hair. तो देखिए जो छोटी लड़कियां थी उन्होंने बाजू वाले एप्रन पहन रखे थे, उनके बाल भी छोटे थे। The worst indignity she suffered was the cutting of her long hair. और सबसे ज़्यादा अपमान उन्हें कब महसूस होता है जब उनके लंबे बालों को काट दिया जाता है। The cowardice singled hair made her moan with anguish. तो देखिए वो जब उनके बालों को काटा जाता है ना तो वो जो है पीड़ा से कराहने लगती है, उन्हें बहुत दुख होता है। She felt she was not a human being but but one of the little animal driven by a herder. तो देखिए यहाँ पर उन्हें ऐसा महसूस होता है जैसे कि वो कोई ह्यूमन बीइंग ही नहीं है, कोई इंसान ही नहीं है, बल्कि उन्हें ऐसा लगता है जैसे वो कोई एनिमल है और हर्डर के द्वारा उससे उन्हें कहीं एक तरफ दूसरे पशुओं के साथ लेकर जाया जा रहा है। मतलब वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकती थी, जैसा दूसरे लोग कहते थे, जैसा वहाँ जो जहाँ पर वो रहती थी स्कूल में, बिल्कुल वैसा ही उन्हें करना पड़ रहा था। वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर पा रही थी, तो वो एक एनिमल की तरह वहाँ पर फील करती हैं। The systematic erosion of their culture and disrespect to women was quite oppressive. तो देखिए वहाँ का जो सिस्टम था ना, वो उनका जो कल्चर था उसे ख़त्म कर रही थी और जो वुमेन थी वहाँ पर उनका सम्मान नहीं किया जाता था, उनका अपमान किया जाता था और उन्हें उन्हें उनका दमन किया जाता था, उनकी बात को भी नहीं सुना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, but this eating by formula was not the hardest trial in the first day, says Zitkala Sa. What do you understand by eating by formula and how did she find it hard trial? तो देखिए वो बताती हैं जिस तरीके से वहाँ पर सब लोग खाना खा रहे थे, तो वो बताती हैं कि एक फॉर्मूले से ही खाना खाया जा रहा था और वही उनका पहले दिन की सबसे बड़ी मुसीबत नहीं थी वो जितकाला सा की। तो देखिए सबसे पहले तो ये जो ईटिंग बाय फॉर्मूला बताया उन्होंने, उससे आप क्या समझते हैं? How did she find it hard trial, और किस तरह से वो उन्हें हार्ड लगता है। देखिए there was a fix procedure laid down for breakfast. तो देखिए वहाँ पर एक अलग सी ही एक फिक्स मतलब अलग प्रक्रिया थी जो फिक्स की गई थी ब्रेकफास्ट के लिए। Zitkala Sa call it eating by formula, और जितकाला सा उसे क्या कहती हैं? ईटिंग बाय फॉर्मूला कहती हैं। The ringing of large bell summoned the inmates to the dining table. तो देखिए वो बताती हैं कि एक लार्ज यानी कि लंबी सी एक घंटी बजती है। इसका क्या मतलब था कि इमेंट मतलब यहाँ पर कैदियों को कहा गया है, उनकी उन्हें ऐसा ही लग रहा था कि वो वहाँ पर कैदी थे। तो देखिए सभी कैदियों को जैसे खाने पर बुलाया जाता है। Boys and girls enter the dining room in line from separate doors. तो देखिए जो लड़के थे और लड़कियाँ थी वो अलग-अलग लाइनों से अलग-अलग दरवाज़ों से डाइनिंग रूम में जाते हैं।
Then a small bell was tapped, उसके बाद एक छोटी घंटी बजती है। ईच ऑफ द प्यूपिल, तो प्यूपिल यहाँ पर स्टूडेंट को कहा गया है, तो हर एक स्टूडेंट क्या करता है, drew a chair from under the table, जो टेबल थी वहाँ पर उसके नीचे से चेयर को बाहर खींच लेता है। The writer also did so, यानी कि जितकाला सा भी ऐसा ही करती हैं। She supposed this act meant they were to be seated, तो देखिए इससे उन्हें ऐसा लगता है कि वो सभी बैठेंगे। So he slipped into the chair, इसलिए वो चेयर में बैठ जाती हैं। शी फाउंड अदर स्टैंडिंग, लेकिन जब वो देखती हैं दूसरे लोग तो सभी स्टूडेंट जो थे वो खड़े हुए थे। Just when she began to rise, तभी वो खड़े होना शुरू कर देती हैं। लुकिंग शेली, मतलब शर्मिंदा होते हुए वो खड़ी होने लग जाती हैं। द सेकंड बेल समन और एंड ऑल सेट डाउन, अब दूसरी घंटी बजती है और सभी चेयर्स पर बैठ जाते हैं। Then she heard a man's voice at one end of the hall, फिर वो हॉल के एक कोने पे एक आदमी की आवाज़ को सुनती हैं। She looked around to see him, अब वो उसे देखने के लिए पीछे मुड़ती हैं। But all the other hung their heads over their plates, लेकिन वो देखती हैं और सभी ने अपने सिर को अपनी प्लेट पर झुका रखा था। She found the pale face woman watching her, और वो पाती हैं कि वहाँ पर एक पीले चेहरे वाली जो औरत थी वो उसी की तरफ देख रही थी। When the man when the man ceased his muttering, तो देखिए अब जो आदमी था वो आ, वो जो है चुप हो जाता है, बोलना बंद कर देता है। The third bell was tapped, तभी तीसरी घंटी बजती है। Everyone picked up his knife and fork and began eating, हर कोई अपने नाइफ को फोर्क को उठाता है और खाना शुरू कर देता है। शी बिगिन टू क्राई, लेकिन जितकाला सा रोना शुरू कर देती हैं। She was so afraid that he could not do anything farther, तो देखिए वो जो है इतनी डर गई थी कि आगे वो कुछ नहीं कर पा रही थी। Her discomforts were was caused by her unfamiliarity with the procedure. तो देखिए ऐसा क्यों होता है, वो डर क्यों जाती हैं, डिस्कम्फर्ट क्यों होती हैं, क्योंकि जो प्रोसीजर चल रहा था ना, जो प्रक्रिया से वो खाना खा रहे थे, वो उससे परिचित नहीं थी, वो उसे नहीं जानती थी। However she found it a difficult experience, a sort of trial. तो देखिए इस तरह के ट्रायल को करने में, ऐसा काम करने में, इस तरह से खाने में उन्हें काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है और वो उसे एक फॉर्मूला भी कहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आई विल नॉट सबमिट, वो कहती है कि मैं समर्पण नहीं करूँगी। आई विल स्ट्रगल, मैं संघर्ष करूँगी। फर्स्ट मैं पहले संघर्ष करूँगी। सेज जितकाला सा, तो देखिए जितकाला सा कहती हैं कि मैं यहाँ पर सबमिट नहीं करूँगी और मैं क्या करूँगी, मैं समर्पण नहीं करूँगी, मैं संघर्ष करूँगी। What was she going to resist and why? तो देखिए क्या वो करने वाली थी, किसका विरोध वो करने वाली थी। What efforts did she make and what was the outcome? तो देखिए क्या कोशिश वो करती है और उसका क्या परिणाम होता है। Zitkala Sa had long heavy hair. His friend Judwin had overheard the pale face woman talk that their hair was to be single. तो देखिए जितकाला सा के लंबे घने बाल थे और उनकी जो फ्रेंड थी जुडविन, उन्होंने उस वुमेन को कहते हुए सुना था कि उनके जो बाल हैं वो काट दिए जाएंगे। जितकाला सा डिसाइड टू रेसिस्ट, तो देखिए जितकाला सा जो है इसे रोकना चाहती थी। Among their people short hair was worn by mourners. तो देखिए वो कहती हैं कि जो छोटे बाल होते हैं ना वो मातम मनाने वालों के होते हैं। And single haired by coward. तो देखिए वो कहती हैं कि जितने कायर लोग होते हैं उनके भी छोटे बाल होते हैं। तो देखिए आगे वो कहती है unskilled warrior captured by the enemies also got their hair single. तो देखिए वो कहती हैं जो अनस्किल्ड वॉरियर्स हैं, अकुशल योद्धा जो होते हैं, उनको शत्रुओं के द्वारा पकड़ लिया जाता है, उनके बालों को काट दिया जाता है। Cutting a women's long hair was thus against their tradition and culture. तो देखिए जो वुमेन थी उ-, उनके बालों को काटना उनके ट्रेडिशन में, उनकी परंपरा में और उनके कल्चर में शामिल नहीं था, उसके विरुद्ध था वो। She try to avoid it, वो काफ़ी कोशिश करती हैं इसे अवॉइड करने के लिए, यानी कि वो अपने बालों को कटवाना नहीं चाहती हैं। She crept up the stairs quietly and hide herself under the bed in room with dark green curtains. तो देखिए वो क्या करती हैं, वो सीढ़ियों से चुपचाप से चली जाती हैं और वो एक बिस्तर के नीचे और उस कमरे में छुप जाती हैं जहाँ पर हरे रंग के पर्दे लगे हुए थे। She had crawled to the corner farthest from the door and lay close the darkest corner. तो देखिए वो रेंगते हुए दूर वाले कोने में चली जाती हैं दरवाजे से और सबसे अंधेरे वाले कोने में छिप कर बैठ जाती हैं। Soon he heard her name shouted in the hall. तो देखिए जल्दी ही वो सुनती हैं कि उनके नाम को बुलाया जा रहा है हॉल में। Then the steps were quickened and voice become excited. फिर जो कदम थे वो और ज़्यादा तेज़ हो जाते हैं, आवाज़ जो है काफ़ी ज़्यादा उत्तेजित हो जाती है। Women and girls enter the room. तभी जो लड़कियां थी, औरतें थी, वो कमरे में प्रवेश करती हैं। दे ओपन क्लोसेट डोर्स, वो खिड़की, वो जो अलमारियाँ थी वहाँ पर कमरे में, उनके दरवाज़ों को खोलती हैं। पीपड बिहाइंड लार्ज ट्रंक्स, जो बड़े बड़े ट्रंक्स वहाँ पर रखे हुए थे उनके पीछे झांकती हैं। Someone threw up the curtain, उनमें से ही कोई एक पर्दे को हटा देता है। The room was filled with sudden light, अचानक से कमरे में प्रकाश हो जाता है।
Someone stooped, looked under the bed and saw her there. तो देखिए उनमें से ही कोई एक बिस्तर के नीचे देखता है और उसको ढूंढ लेता है, उसे मिल जाती है वो। She was dragged out though she resisted by kicking and stretching wildly. तो देखिए फिर उसे वहाँ से घसीट लिया जाता है, इसलिए ही वो किक कर रही थी उनसे बचने के लिए, उन्हें नोच रही थी जंगलियों की तरह। She was carried down stairs and tied fast in a chair. फिर उसे सीढ़ियों से नीचे ले जाया जाता है और कसकर कुर्सी से बाँध दिया जाता है। She cried aloud and kept shaking her hand till the scissors cut her long hair. तो देखिए वो तब तक रोती रहती है ज़ोरों से, अपने हाथों को हिलाती रहती है जब तक जो सी-, सीजर है, कैंची है, उसके बालों को नहीं काट देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what diversion in the street shops in the bazaar attracted Bama, tethered her legs and stopped her from going home. तो देखिए कहा जा रहा है डाइवर्जन इन द स्ट्रीट, क्या क्या चीज़ें ऐसी थी, कौन कौन से मोड़ थे, डाइवर्जन मतलब मोड़, गली में कौन कौन से, कौन, कौन से मोड़ ऐसे थे, दुकानें और बाजार में ऐसी क्या चीज़ें थी जो बामा को अट्रैक्ट करती थी और उनके पैरों को बाँध लेती थी घर और रोक लेती थी घर जाने से। तो देखिए there were many novelties and oddities that attract Bama. ऐसी बहुत सारी नवी नई चीज़ें थी, बहुत सारी अलग चीज़ें थी जो बामा को अट्रैक्ट करती थी। These includes the performing monkey and snake charmers snake, the Narikuravan hunter gypsy, gypsies wild lemur in cage. तो देखिए वो मंकी को देखती थी वहाँ पर जो परफॉर्म कर रहा होता था, स्नेक चार्मर के पास एक स्नेक था उसको देखती रहती थी, और जो हंटर जिप्सी थी उसमें एक, अ, जंगली लेमूर था पिंजरे में। तो ये सारी चीज़ें उसे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती थी। The cyclist who had been pedalling for three days, the spinning wheel, the Mari, Mariyatta temple and its huge bell. तो देखिए वहाँ पर और क्या-क्या चीज़ें अट्रैक्ट करती थी। एक साइकिलिस्ट था जो तीन दिनों से अपनी साइकिल को लगातार चला रहा था। वहाँ पर एक मारियाता टेंपल था, उसमें जो बड़ी घंटी बंधी हुई थी उससे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होती थी Bama. She also notice the Pongal offering being chalked in front of the temple. तो देखिए वो ये भी देखती थी कि जो पोंगल ऑफरिंग है, यानी कि पोंगल के लिए जो प्रसाद आप कह सकते हैं ऑफर किया जाता है टेंपल में, वो बन रहा होता था, उसको देखती थी।
There were a dried fish stall near the statue of Gandhi. तो देखिए गांधी जी के स्टैचू के पास, मूर्ति के पास वहाँ पर ड्राई फिश की स्टॉल भी थी, उससे भी वो काफ़ी अट्रैक्ट होती थी। There was a sweet stall and a stall selling fried snacks. तो देखिए वहाँ पर एक मिठाई की दुकान थी, स्नैक्स की दुकानें थी वहाँ पर। There were many shops next to each other, और एक दूसरे से एक दूसरे के साथ लगी हुई ऐसी बहुत सारी दुकानें थी जो बामा को अट्रैक्ट करती थी। अब देखिए और भी कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, जैसे कि the public meeting of political parties, political parties की वहाँ पर मीटिंग होती रहती थी, माइक लगे रहते थे, लोगों को संबोधन वो करते थे, नुक्कड़ नाटक होते थे, कठपुतलियों के शो थे और दूसरे और स्टंट्स थे जिनसे काफ़ी ज़्यादा उसका एंटरटेन होता था। She would watch how the waiter could pour coffee from tumbler held high to another low bowl to cool it. तो देखिए वो देखती थी कि वेटर किस तरह से कॉफ़ी के एक मग को ऊपर उठाता है और दूसरे बाउल में उसे डालता है जो उसके काफ़ी नीचे होता है। Then she saw people who chopped onion kept their eyes to another side to avoid irritation. और वो आगे देखती थी कि जो लोग वहाँ पर प्याज काट रहे होते थे दुकानों पर, वो अपनी आँखों को एक साइड करके रखते रहते रख के रहते थे जिससे कि उनकी आँखों में कोई परेशानी ना हो। She admired the various fruits that come to the bazaar according to the season. तो देखिए यहाँ पर हमने चैप्टर में देखा था कि वो बहुत सारे फ्रूट्स का भी की भी प्रशंसा करती थी जो सीज़न के अनुसार बाजार में होते थे। She also noticed people selling sweets and sorry fried snacks. तो देखिए यहाँ पर वो देखती थी कि लोग जो हैं मिठाइयाँ बेच रहे हैं, स्नैक्स बेच रहे हैं सॉस के साथ, ये सारी चीज़ें उसे काफ़ी अट्रैक्ट करती थी। These were the usual scene and sight that tethered her leg and stopped her from going home. और यही सारी चीज़ें थी जो उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करती थी और उसे घर जाने से रोकती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how did Bama's brother explain the elders behaviour. Elders किसे कहा गया है? जिस पर्सन के बारे में बामा हमें स्टोरी में बताती हैं कि वो ऐसे स्ट्रिंग से कोई चीज़ लेकर जा रहा था, काफ़ी फनी लग रहा था, तो उसे कहा गया है। तो देखिए how did Bama Bama's brother explain the elders behaviour to her. तो बामा का भाई किस तरह से उस एल्डर पर्सन के बिहेवियर को बताता है उसे। What was her immediate reaction, और सुनकर अचानक से उसका रिएक्शन कैसा होता है। बामा's एल्डर ब्रदर अनंत, तो देखिए बामा के एल्डर ब्रदर का नाम था Anand, told her that the big man was not being funny when she carried the package by the string for his landlord. तो देखिए उसका भाई उसे बताता है कि कोई वो फनी, कोई मजाक नहीं कर रहा था जब वो उस पैकेज को लेकर जा रहा था एक डोरी से पकड़े हुए अपने लैंडलॉर्ड के लिए।
वो उसे बताता है the upper caste people believed that other must not touch them. तो देखिए वो कहता है कि जो अपर कास्ट के लोग हैं, ऊंची जाति के जो लोग हैं, वो विश्वास करते हैं कि हम, हम लोग या वो लोग जो बुजुर्ग उसे लेकर जा रहा था वो उसे छू नहीं सकता। इफ़ दे डिड सो, अगर वो ऐसा करते हैं तो क्या होता है, दे वुड बी पॉल्यूटेड। तो देखिए जो अपर कास्ट के लोग हैं वो भी पॉल्यूटेड हो जाते हैं। That was why he did not touch the content but held the packet by its string. और वो बताता है कि यही कारण था कि वो उस चीज़ को छू नहीं रहा था बल्कि एक स्ट्रिंग से, एक डोरी से पकड़े हुए था। Bama did not want to laugh any more now. तो देखिए पहले तो बामा हंस रही थी लेकिन अब बामा को इस बात पर हंसी नहीं आती है। शी फेल्ट टेरिबली सैड, और वो काफ़ी उदास हो जाती है। She could not understand how the vadi first wrap in the banana leaf and then parcel in the paper would become disgusting if one of them held the package in her, in his hand. तो देखिए अब बामा ये सोच रही है कि जो वो वड़ी लेकर जा रहा था, पहले उसे बनाना लीफ में रखा गया, फिर एक पेपर में रखा गया, फिर वो किस तरह से मतलब ऐसी हो सकती है, अ, एक पैकेट में रखी हुई, अगर पैकेट को कोई हाथ लगा दे तो वो ख़राब कैसे हो सकती है। She felt so provoked and angry that she wanted to touch these buddies herself straight away. तो देखिए वो इतनी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, इतनी उत्त-, उ-, उत्तेजित हो जाती है कि वो चाहती है कि वो अभी जाए सीधा और उन्हें टच करे। She wondered why they had to fetch and carry for these peoples. तो देखिए अब वो ये भी सोच रही है कि क्यों ऐसा लोग करते हैं कि जाते हैं उनके लिए ये सारी चीज़ें लेकर आते हैं उन ऐसे लोगों के लिए। She was infuriated that an important elder of the year went meekly to the shop to fetch snakes and then handed them over river, reverently. तो देखिए यहाँ पर जो बामा है वो ये सोच रही है कि क्यों, क्यों लोग ऐसा करते हैं कि बड़ी ही विनम्रता के साथ दुकान पर जाते हैं, उनके लिए स्नैक्स लेकर आते हैं, उन्हें फिर वो देते हैं बड़ा ही, अ, विनम्र तरीके से, और वो झुकते हैं उनके आगे, और वो जो फेलो है यानी कि उस आदमी को कह रही है जिसके लिए लेकर आया जाता है, और वो अपने मुंह में उन्हें ठूस लेता है। She felt that they too were human being, और वो ऐसा सोचती है कि वो भी तो इंसान है। Their people should not do petty jobs for the miserly miserly rich upper caste. तो देखिए माइजरली होगा यहाँ पर, हाँ माइजरली रिच अपर कास्ट। तो देखिए अब वो ये सोच रही है कि हमारे लोग ऐसा क्यों करते हैं कि इस तरह के काम करते हैं, वो जो इतने कंजूस रिच और अपर कास्ट के लोग हैं उनके लिए ये काम करते ही क्यों हैं। They should work in their field, बस उन्हें क्या करना चाहिए, उनके खेतों में काम करना चाहिए।
Take home their wage wages and leave it at all. वो अपना वेजेस लेना चाहिए, अपना मेहनतनामा लेना चाहिए और बस फिर छोड़कर आ जाना चाहिए। तो वो ये सोच रही है कि वो करते ही क्यों हैं उनके लिए काम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what indignities did the caste system heap on the lower caste? How could they end the discrimination? How did Bama react to her brother's advice? तो देखिए, जाति व्यवस्था जो की गई थी, मतलब इस तरह से कि कौन सी जाति अपर कास्ट में आती है, कौन सी लोअर कास्ट में आती है, ये जो जाति व्यवस्था से जो निचली जाति के लोग हैं उन पर किस तरह से वो आ, किस तरह उनका वो अपमान करते हैं और वे भेद वे भेदभाव को कैसे समाप्त करना चाहते हैं, किस तरह से समाप्त करना उन्हें चाहिए, उस भेदभाव को कैसे कर सकते हैं, और भा, और भामा का क्या रिएक्ट होता है जब उसका भाई उसे कोई उसे एडवाइस करता है। तो देखिए जानते हैं, ये बिल्कुल साफ सी बात है, इसमें जो मोरल है वो ये है कि अगर इंसान एजुकेटेड होगा, अच्छे से पढ़े लिखेगा, तो ये जो भेदभाव है ना, अपर कास्ट लोअर कास्ट, ये सब ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि सब एक समान होंगे, सबको समान मौका मिलेगा। तो जो एजुकेशन है उससे हर एक बुराई को दूर किया जा सकता है, मैं ऐसा मानती हूँ, शायद आपको भी ऐसा ही लगता होगा। और ये कास्ट सिस्टम बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो चलिए जानते हैं, हम चैप्टर में देखते हैं क्या मोरल यहाँ पर उसके ब्रदर से और क्या शिक्षा उसे मिलती है। According to Anand the caste system was highly discriminatory. तो देखिए अनंत के अनुसार जो उसका भाई था, ये जो कास्ट सिस्टम है ना, ये बहुत ही भेदभाव से भरा हुआ है। It put the lower caste in a very disadvantageous position. और ये जो लोअर कास्ट के लोग हैं ना, इनको इससे बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है। They were never given any honour, dignity and और रेस्पेक्ट। उन्हें कभी कोई भी सम्मान या मर्यादा प्राप्त नहीं होती है, उन्हें सम्मान नहीं दिया जाता है। They were deprived of all that. वो सब, वो सभी यानी कि जो लोअर कास्ट के लोग हैं वो सभी सम्मान से, मान सम्मान से वंचित रहते हैं। The only way to end this social discrimination was self improvement. तो देखिए उसका भाई कहता है, और ऐसा ही है कि ये जो सोशल डिस्क्रिमिनेशन है ना, ये जो भेदभाव है, सामाजिक भेदभाव, ये केवल तभी ख़त्म हो सकता है जब लोग अपना खुद का इम्प्रूवमेंट करें। They should study hard and make progress. उन्हें क्या करना चाहिए, उन्हें कठिन परिश्रम करना चाहिए, अच्छे से पढ़ना चाहिए और प्रोग्रेस करनी चाहिए। Then they could throw away all the all those indignities. और इससे वो जो जितना भी असम्मान है, जितना भी उन्हें भेदभाव झेलना पड़ता है ना, वो सब खत्म हो जाएगा। He advise Bama to study with care and learn all that she could. तो देखिए वो अपनी बहन को, बामा को एडवाइस करते हैं कि उन्हें जो है मन लगाकर पढ़ना चाहिए और जो वो सीख सकती हैं वो सीखना चाहिए। If she was always ahead in her lesson people would come to her of their own accord and attach themselves to her. तो देखिए वो उन्हें ये भी सजेस्ट करते हैं कि अगर वो हमेशा आगे रहेंगी, पढ़ाई में आगे रहेंगी, अपने सीखने में आगे रहेंगी, तो लोग क्या करेंगे, अपने आप से उनके पास आएंगे, उनसे जुड़ना चाहेंगे। The word work hard and learn become the guiding principle of Bama's life. तो देखिए ये जो शब्द उनके ब्रदर ने कहे थे, वर्क हार्ड एंड लर्न, वो एक मार्गदर्शक सिद्धांत बन जाते हैं बामा के जीवन का। ही स्टडी हार्ड, वो कठिन परिश्रम करती है, पूरे, पूरा मन लगाकर पढ़ती है। She was almost a frenzy, मतलब वो बिल्कुल, अ, हड़बड़ाहट में रहती हैं, हर एक चीज़ को सीखना चाहती हैं। She stood first in her class and because of that many people became her friend. तो देखिए अपनी क्लास में वो फर्स्ट आती हैं और यही कारण था कि उनके बहुत सारे दोस्त बन जाते हैं। This was the beginning of her illustrious career. तो देखिए यही उनके शानदार कैरियर की शुरुआत यहीं से होती है। फिर वो एक राइटर बनती हैं, बहुत सारी चीज़ें वो लिखती हैं और समाज की बुराइयों को दूर करना चाहती हैं। तो इस तरह से आपके सभी क्वेश्चंस होते हैं कंप्लीट। आई होप सभी आपको अच्छे से समझ में भी आ गए होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye and take care.